हलो एवरिवन कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है अमरदीब कुमार और आप देख रहे हैं करेंट अफेर्स पाइ स्टेडी नेक्स्ट यहाँ आज हम इस वीडियो में जुलाई 2020 के फर्स्ट विक के करेंट अफेर्स के बारे में डिसकस करेंगे वीडियो को सुरुवात करने से पहले आप लोगे से रिक्वेस्ट है कि प्लीज सब्सक्राइब का बटन दबा दे और साथ में लगे बेल आइकन को भी दबा जे ताकि आपकी जो लेटिस इंफोर्मेशन है वो आपको मिल जाएं तो वीडियो को सुरुवात करते हैं पहले को हरी आना इसका सही अंसर है डेली इसका सही अंसर है डेली ओके तो डेली के बारे में हम जयानकारी लेते हैं डेली के चीफ फिनेश्टर है अरवियं केजरिवाल Employment Minister है गोपाल रहा है Lieutenant Governor है अनिल बैजल Deputy Chief Minister है मनिश्टी शोधिया यज अवियान 10 जुलाई 22-26 जुलाई 22 त जाएंगे जो सरकों के दोनों और लगाए जाएंगे राश्टिय राजमार्ग 20 में आईटियों के पास यह अवियान चलाए जाएगा दिली सरकार के प्रयावन मंत्राले ने 2021 तक सारे 300 किलोमेटर के ग्रीन कवर का लच्छे रखा है यह 2017 में 299 किलोमेटर स्कॉयर था 2019 में यह 325 किलोमेटर स्कॉयर था बरते दूसरे कॉश्चन के तरह वेन विल पोस्टर वर्कर डे और पोस्टेड स्टाम डे हैज बिन सेलेविटेट यानि राश्टिय राज डाक क् किस दिन मनाय जाता है पहला फर्स जुलाई दूसरा थर्ड जुलाई तीसरा पान जुलाई चौथा साथ जुलाई इसका सही अंसर है फर्स जुलाई आईए इसके बारे में और जान करते हैं यह हर वर्स एक जुलाई राश्टिय डाग क्रमचारी दिवस मनाय जाता है भार भारत में कुलकत्ता में 1774 में पहले पोस्ट आपिस के अस्थापना की गए थी। भारत में 20 अगस्ट 1991 को सबसे बारा डार्क टिकट भारत के पूरुवर प्रधान मंती राजीव गांधी पर जारिक किया गया था। 9 अक्टूबर को विश्वर डार्क दिवस मनाये जाता ले कोश्टन के तरफ। विच नेशन हैं। लान्जट एन न्यूग स्पाइश सेटलाइट। किस ट्रास्ट ने एक नया जासु सी उपगरा लांज किया है। हमारे उपशन है इस्चा इसराइल, एरान, टर्की, नौर्थ कुरिया।। इसका ऑस्पाइए अंसर है इसराइ रिवलीन है, प्राइम बिनिस्टर बेंजामीन नेतानु हो है, करंसी वहां की न्यू सक्कील है, आए जानते हैं, इस्राइल के रच्छा मंतराले ने 6 जुलाई 2020 को गोजना की कि उसने सफलता पूरों एक नया जासूस उपगरा लॉंच किया है, पुरे छेत्र में कई खत्रो पर नजर रखने के लिए उपगरों को एक अत्रिक्त उपकरन के रुप में काम करने की उम्मीद है, इसका नाम उफएक 16 रखा गया है, यह उपगरा इस्राइल एरोस्पेस इंडरस्टी के साथ विक्सित किया गया है, बरते कोश्टन नेक्ष के तरफ, टू टाइम इसका चाइना, जपान, साउथ कोरिया, इसका चाइना, यह आप देख सकते हैं उनकी फोटो है, आए उनके बारे में जानते हैं, पांच बार के विस्वा चैंपियन लिंडैन ने बेड्मिंटन से सन्यास लेने की गोस्टना की, डैन के खेलक इतिहास में सबसे महान उन्होंने कुल 666 एकल खिताब जीते हैं नेक्ट वर्सन परते हैं विच स्टेट लॉंच वीवर्स सम्मान योजना बुनकर सम्मान योजना किस राजने सुरू की तेलंगाना, करनाटक, महराश्र, माद्देपरदेश एंसर है सही इसका करनाटक आए करनाटक के बारे में कुछ जनकारी लेते हैं इसके कैप्टल है बैंगलूर, गवर्नर है वैजुभाई वाला चीफ विनिस्टर बीएस ये दुरप्पा है जो वीजैपी के हैं यहाँ पर दो स्टेट लेजर है विधान सभा जिसकी 224 सीटे हैं करनाटक के मुख्य मंत्री बीएस रेदुपा ने 6 जुलाई 2020 को बुनकर सम्मान योजना शुरू की इस योजना की तहत राजी सरकार लावकारी अंतरन के माद्यम से राज में लगभाग 19,744 हद करगा बुनकों को 2000 रुपे की वार्षिक वितिय सहता परदान करेगी तो इसका सही अंसर है चाइना ये इंटर मंगोलिया एरिया में पाए गया है ये साथ जुलाई को चीन में बियोनिक प्लेग नामक बिमारी के एक नया मामला देखने को मिला है इसके बाद पूरे चीन में थर्ड लेवल का अलर्ट जारी कर दिया गया है ये एक ऐसी खतरनाक बिमारी है जिसके कारण एक समय में यूरोप के करोल लोगों की जान चली गए थी चीन के इनर मंगोलिय चेतर के बायनूर सहर में बियोनिक प्लेग का पहला मामला देखने को मिला है बियोनिक प्लेग एक ऐसी बिमारी है जो बैक्टरियल इंफेक्षन के कारण होती है यह एक बैक्टरिया इंफेक्षन है नकी वाइरस इसलिए इसका इलाज एंटी बायोटिक दावाओं के जड़िये संभव भी हैं बियोनिक प्लेग नाम का यह संक्रम में human to human फैलता है इस कारण यह और भी खतरनाक सावित हो सकता है एक मरीज में इस बिमारी के पूष्टी होने के बाद एक अन्य व्यक्ति को भी बियोनिक प्लेग से संक्रमित होने के बाद ही जा रही है यह एक पिसेस परकार के जिवानू यरसीनिया पेस्टीस यह याद नाम रखिएगा यरसीनिया पेस्टीस से संक्रमित होने के कारण होता है मानो सरीन में आम तोर पर यह बिमारी कुतरने के प्रव्यत्ती को रखने वाले जानवड़ों के कारण फैलती है जो की आम तोर पर पिस्वों के संपरक में आ जाते है ये बियोनिक प्लेग की बैक्टिरिया का फोटो है next question हमारा who has recently taken over the chairman of Indian Oil Corporation Limited Indian Oil Corporation Limited के अग्देख्च का पदभार हाल में किसने सम्हाला श्रिकांत माधव वैद्य ने, इंद्रमनी पांड़े ने, सुमित नाथपाल ने, नन अवद्धायवा इसका सही अंसर है, श्रिकांत माधव वैद्य ये उनकी फोटो है, आयो उनके बारे में जानते हैं श्रिकांत माधव वैद्य देश की सबसे बड़ी तेल कंपनी Indian Oil Corporation के नए चेर्मेन होंगे श्रिकांत माधव आने वाली एक जुलाई को कारेभाल सम्हालेंगे उनका कारेकाल 31 अगस 2023 तक का होगा Indian Oil भारत सरकार के समाधव वैद्यों वाले तेल और गैस कंपनी है इसकी मुख्याले ने दिली में है भारत सरकार के सबसे इंटिग्रेटर ओयल रिफाइलिंग कंपनी है या भारत सरकार के पब्लिक सेक्टर कंपनी भी है या देश के सबसे बड़ी कंपनी भी है वर्ज 2016 के लिए फॉर्चिन इंडिया 500 सुची में इसे पहला स्थान दिया गया वर्ज 2019 फॉर्चिन ग्लोबल के नुसार दुनिया के सबसे बड़ी कंपनीों में से इसकी सुची 500 में से 117 रही है इसका सही अंसर है कोरियोग्राफर इनकी ये फोटो है आप देख सकते हैं आए उनके बारे में जानते हैं प्रशिद बॉलिविट करियोग्राफर सरोज खान जिनका जन्म नाम है निर्मला नागपाल 3 जुलाई 2020 को निधन हो गया वह 71 वर्स के थी उनका जन्म 20 नौंबर 1948 को महराष्ट में हुआ था उन्होंने अपने कैरियर में 3000 से अधिक गाने कोरियोग्राफ किये हैं उन्हें गीता मेरा नाम 1974 में एक स्वतंत्र कोरियोग्राफर के रुप में ब्रेक मिला उन्हें मिस्टर इंडिया 1987 के गाने हवा हवाई से अपारे लोग प्रियता मिली उनकी आखरे फिलिम कलंग 2019 में थी जिसमें उन्होंने माधुरी दिच्छित के गाने को कोरियोग्राफ किया था सरोच खान तीन अवार्ड के साथ सरोच सेस्ट कोरियोग्राफिक के लिए सबसे अधिक राष्टे फिलिम पुर्शकार प्राप्त करने वाली थी बरते हैं नेक्स्ट कोस्टिन की तरफ इनमें से किसने रूसी चुनाव जिता और 2036 तक राश्पती रहेंगे हमारे अप्सन है वालमिदिर पुतीन, मिखायल मिशिस्टीन, एंडरी बेलोसो, वेक्टोरिया अमप्रामिंग को तो इसका सही अंसर है वालमिदिर पुतीन आए हम बरते हैं इसके बारे में डिटिल्स जानते हैं 77.9% रूसी वोटर्स ने समयधानिक संसोधन के पक्ष में मतदान किया जो सरसट वर्षिय राश्पती वालमिदिर पुतीन को 2036 तक सत्ता में बने रहने के अनुमती देगा यानि 83 साल की उम्र तक 6 साव का उनका वर्तमान कारिकाल 2024 में समाप्त होगा समयधानिक संसोधन के तहट उन्हें दो बार फिर से चुना गया है वो पहले से आधुनिक रूसी इत्यास में सबसे लंबे समय तक सेवा देने वाली नेता है आए हम जानते हैं इंडिया और रश्के के वेपनस दिल के बारे में Defense Acquisition Council यानि D.A.C. Chair by Union Minister of Defense Approved 38,900 क्रोर फोर दे वीपन पर्चेस और अप्ग्रेशन दिल 21 MiG-29 फाइटर जेस पर दे इंडियन एर फोर्स अप्ग्रेशन अप्ग्रेशन अफ एक्जिस्टिंग 59 MIA MiG-29 और अक्वाजिशन अफ 12 सुखोई 30 MIA Fighter Zets यानि Defense Acquisition Council और रसिया के साथ मिलकर 38,900 करोर रुपय का एक्विपनस दिल साइन हुआ है जिसमें से 21 MiG-29 फाइटर इंडियन एर फोर्स को मिलेगा और 59 MiG-29 फाइटर जेट फाइटर को अप्ग्रेड होगा और 12 सुखाई 30 को एक्वाजिशन होगा आए जानते है थोड़े रसिया के बारे में रसिया के कैपिटल है मास्कोव वहाँ के ओफिसल लाइंग्वेज है रसियन उनके प्राइम मिनिस्टर है मिखाइल मिसुस्टिन करेंसी है रसियन रुबेल यह आप फोटो देख सकते हैं रसिया कहां एक्जिस करता है वोल्ड बैंप में बरते हैं नेक्स कोर्शन की तरफ किस बैंक ने गोशना की कि वह एक हजार सोरो में अपने ग्राहकों को ऑनलाइन ततकाल आपने ग्राहकों की पेसकस करेगा हमारे अप्शन है HDFC बैंक, ICIC बैंक, Axis बैंक, Canra बैंक तो इसका सही अंसर है HDFC बैंक आईए HDFC बैंक के बारे में थोड़ा जानते हैं, HDFC बैंक से ने गोशना की कि वह एक हजार सोरो में अपने ग्राहकों को ऑनलाइन ततकाल आटो रिन जीप ड्राइब पेसकस करेगा या आटो लोन डिसरबल उत्पाद के वल प्रीव अप्रीवड ऑफ गराकों के लिए होंगे या एक टेकनोलोजी इनेबल लोन प्रोड़क्ट हैं जहां बैंकिंग सॉफ्ट्वेर द्वारा क्रेडिट मुल्यागन किया जाता है HDFC का फुल फॉर्म है Housing Development Finance Corporation Bank इसकी हेड़कॉर्टर मुंबाई है चेर्मेन है दीपक पारेक और मैनेजिंग डिरेक्टर है अधित्य पूरी आए बरते नेक्स्ट के तरफ हमारे नेक्स्ट कोस्टन है विच इंडियन स्टूडेंट रिसीब दर 2020 डियाना अवार्ड फॉर्ड रिसाइक्लर अप विच सी डेवलप तु कनेक्ट यूजर्स विट वेस्ट हैंडलर एज अमेजर तो हेल्प दर रैक्पिकर्स ऑफ डेली यानि हिंडी में किस भारती छात्र को अपने रिसाइकलर अप के लिए 2020 डायना पुरुष कार प्राप्थ हुआ जिसने उसने दिल्ली के रैक्पिकर्स की मदद के लिए उप्योग करताओं का अपसिस हैंडल यानि वेस्टैलर से जोणने के लिए विक्सित किया गया question का option है भासकर सेन, अरून कॉल, फ्रेया ठक्राल, आचल कुमार तो इसका सही answer है फ्रेया ठक्राल अब देख सकते हैं इनकी photo है बेटेस स्कूल की नए दिल्ली की 13 वर्सी चात्रा, फ्रेया ठक्राल को अपने रिसाइकर अब के लिए 2020 को डायना प्रुषकार मिला जिसे उन्होंने दिल्ली के रैक्पिकर्स की मदद के लिए उपयोग करता हुको अफसीसा हैंडल से जोडने के लिए विक्सित किया है राजकुमारी डायना की जनती पर परतिवर्स परदान किया जाता है डाइना प्रिंसेस अफ वेल्स मेमोरियल अवार्ड की स्थापना 1999 में ततकाल चांसलर गॉर्डन ब्राउन की अर्धिक्ता में एक बोर्ट द्वारा की गए थी डाइना पुर्षकार का उद्देश से उन कारियों को सरहना करना है और जस्थ मनाना है जो युवाग में समाज में करते है परते नेक्ट कोशन की तरफ बारतिय राष्टिय राजमार प्रधिकरन यानि नहाई NHAI का अध्यक्स का नाम क्या है जिनों उनके कारिकाल में 6 महिने का विस्तार मिरा है हमारे उप्सान है नुपर मित्रा, अलोग कुमार मिश्र, बी एक प्रभाकर, सुखवीर सिंग संदू इसका सही अंसर है सुखवीर सिंग संदू यह है सुखवीर सिंग संदू की फोटो आप देख सकते हैं भारतिय राष्टिय राजमार प्रधिकरन के अध्याच सुखवीर सिंग संदू को अपने कारिकाल में 6 मेने का कारिकाल एनेची के रूप में मिला है मंत्री मेंडल की नियुक्ती समीती ने संदू गे केंद्री परति नियुक्ती कारियाल के विस्तार को 21 जूलाई 2020 से 20 जनवरी 2021 तक एनेचाई के अध्याच के रूप में मंजूरी दी गई है आए एनेचाई के बारे में जानते हैं एनेचाई के फूल फ्रॉम है नेचनल हाईवे अथरोटी अफ इंडिया यह भारत सारगार की ऑटोनोमस बोडी है जिसकी स्तापना 1988 में हुई थी और यह भारत में एक प्लाक 15,000 किलोमेटर से अधिक राष्टी राजमार्गो नेटवर्क के प्रभंधन के लिए अक्षर किया हैं बरते एक्स्ट कोर्षन की तरफ एसे हैं लार्जेस्ट सोलर पावर प्लांट वीच इज इनेगरेटेड बाई प्राइम मिनिस्टर स्री नरेंद मोदी ओन जुलाई 10, 2020 वेर इडिज लोकेटेड एसे हैं के सबसे बड़ा सौरी उर्जा संहियत जिसका गृष्त प्रदेश तो इसका साई अंसर है रेवा मद्यपरदेश ये ममसीतर में देख सकते हैं ये मद्यपरदेश इंडिया में कहा पर दिख रहा है आए मद्यपरदेश के बारे में थोड़ा जानकारी लेते हैं वहां की कैपटल है भौपाल, टोटल रिश्टिक है 52 को मद्य पर्देश के रिवा जिला में एसिया के सबसे बड़े सौर उर्जा सनियनत का उद्गाटन करने के लिए तैयार है या घोसना मद्य पर्देश के मुखमंतरी सिवराज सिंग चोहान ने की पेम नरिद मोदी वीडियो कॉंफरेंस के जरी 750 मेगाट के अल्ट्रा मेगा और सौर उर्जा सनियनत को राष्ट को समर्दपित किये है रिवा अल्ट्रा मेगा सौर उर्जा पर्योजना मद्य पर्देश के रिवा जिलो में इस्तित है रिवा अल्ट्रा मेगा सौरल लिम्टेट के नाम से एक संयूंक उद्ध्यम कंपनी है जिसकी अस्तापना सौर उर्जा निगम आफ इंडिया S E C I और मद्धे परदेश उर्जा विकास निगम लिम्टेट M P U V N L द्वारा पडियोजना के सफल कारे अन्वन के लिए की गए थी यह रही कुछ पोटोज आए बढ़ते कोशन नेक्स की तरफ विच इंस्टिूट इज नॉट रेकोनाईज बाई डवलो एचो फो टिवी स्टेशिंग किस संस्थान को टिवी परिशन के लिए डवलो एचो दोरा मनाता है पर आप नहीं है हमारे अप्शन है इसका सही अंसर है आए जानते हैं डवलो एचो को बारे में इसकी फ्रोमेशन साथ अप्रेल उनिस्ट और तालीस को हुआ था उसे वर्ल्ड हेल्ड दे भी बनाये जाता है हेड़कोर्टर है जीनेवा स्टूजियो लैंड में डारेक्टिर जनरल है टेड्रोस एड्नॉन डेपटिर डारेक्टिर जनरल है स्वामया स्वामयनाथन एंड जैन एलिशन टोटल मेंबर ओफ डवलो एचो को हैं 184 मेंबर्स है आए इसके बारे में थोड़े जानते हैं 207 संगतन ने टीबी का पारहमडिक अवस्था में पता लगाने और उसकी प्रमुक दवा के परतिरोधक चमता का आकलन करने के लिए भारते चिकित्सा अनुसंथान परिसाद ICMR समय तिन संस्थानों के तरफ से किये जारे जाज का समर्थन किया है तीनों अनुसंथान संसानों ने कहा कि उनकी टीबी के सुरुआत में पता लगाने है तू रैपिड मॉलिकुल ऐसे जाज और साथ ही वेसको बच्चों में रिमा फीन परतिरोधक का पता लगाने कि उनकी जाज का डवलेचर ने समर्थन किया है रिफां सीन टीबी के इलाज में सामाने तो पर इस्तमाल की जानी वराई दवा है तूरेंट एक नही तरह की जाज पर किया है जिसमें तेजी से टीबी और रिमे फीन सीन परतिरोधक की पहचान होती है इसमें तीन तरह के जाज के नतीजे आदे घंटे से भी कम समय में आ जाते हैं ICMR के अत्रिक्त अन्य दो संस्थान Foundation for Innovative New Diagnostic यानि FIND और Malbio Diagnostic है आए बरते हैं नेक्स्ट कोश्चन के तरफ विस्व बैंक ने किस भारती नदी के कायल कल्प के लिए 400 मिलियन अमिर्की डॉलर के सिर्क्रित दी है हमारे अप्सान है यमुना गंगा गंडक का वेरी इसका सही अंसर है गंगा आये गंगे का बारे में थोड़ा जानते हैं गंगे का सोर्स है गंगोतरी गेले से जो की उत्राखंड में पढ़ता है इसका ये बे ओफ बैंगाल में मिल जाती है इसकी टोटल लेंथ है 2704 किलोमेटर ये पांच स्टेट्स में मिलके भाती है ये अब देश की सबसे बड़ी नदी है इसके हैं करनाली, महाकाली, गंड़क, कोशी, घागरा और दामोदर इसके राइट टरिबिटरी हैं ये मुना, सोन, महाननदा, चंबल ये देख सकते हैं गंगोतरी की फोटोज है और ये गंगा कहां से कहां तक जाती है, इंडियन मैंप में आएज जानते थोड़ा विस्तरित विस्व बैंक ने एक बयान जारी करके ये कहा कि इस सहायता से नदी बैसिन के प्रभंदन को मजबूत करने में मदद मिलेगी जो लगबग 500 मिलियन लोगों का घर है बैंक वर्ज 2021 चल रहे राष्ट्य गंगा नदी बेसिन परिजना के मध्यम से इस परियोजना के लिए भारत सरकार के प्रयासों में मदद कर रहा है इसने नदी के प्रभंदन के लिए एक नोडल एजनसी के तोर पर राष्ट्य स्वच गंगा मिशन NMCG अस्थापित करने में भी मदद की है यह परियोजना सरकार के नमामी गंगे कारेकेम के साथ ही गंगा नदी में परदूसन नियंतरन के दिर्ग काली सरकारी योजना के साथ साथ जलकी गुनवक्ता को बहाल करने में भी अपना महत्पुन योगदान देगी विस्व बैंक के कंट्री डायरेक्टर इंडिया जुनेद एहमद ने यह भी बताया कि पहली विस्व बैंक के परियोजना के तहत गंगा नदी के किनारे 20 प्रदूर्शन वाले हॉट्सपॉर्ट में महत्पुन सिवेज इंस्पास्रक्टर की नेमार में मदद की गई और दूसरे परियोजना इसे सहायक नदियों तक पहुंचाने में मदद करेगी अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करिये सब्सक्राइब करिये और बेल आइकन दबाजिये मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई तैंक यू